नमस्कार मैं ओधिवे बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है आज है 25 नवेंबर दिन सोंबार खबरों के अबरने से पहले एक नजर सुर्खियों पर आज सुविधान मंडल की सीत कालीन सत्र होगी शुरू सुरक्षा के किये गया पुखता इंतजाम कई महत्वापूर्ण मुद्वो पर हो सकती है चर्चा सुविधा एप पर मिल रहें कई फाइदे बिजलियों भोगता घर बैठे ही ले सकते हैं इसका लाब जानी एप पर क्या-क्या मिलती है सुविधाए SBI पट्टा महराथन डी लोडेड हो रहा है उजित जीतने वाले को 50 लाख रुपे तक कम मिलेगा इनाम एक दिसंबर को होगा है उजट नेशनल फ्रेंच बॉक्सिंग के लिए बिहार के 62 खिलारियों का चगन 10 दिलों से चैनित हुए खिलारी 26 से 30 दिसंबर तक कॉलकादा में आया हो ज़िए यूंतम तापमान में लगातार हो रही गिरावट आज का मौसम रहेगा सोस्क जानिये प्रदेश के मौसम का मिजाज पठनावा दर्दागा एर्पोर्ट से शुरू होगे अंतराश्टिय उरान नेपाल और दुबई जैसे देशों के लिए मिलेगी उरान सेवा उत्तर बिहार में परिटन वैपारों निवेस को मिलेगा बरहावा जिस सब पंत बने IPL में सबसे महंगे खिलारी लखनों सूपर जाइंट्स ने 27 करोर रुपए में खरीदा इंडिया वर्सेज ऑस्ट्रेरिया भारत ने 534 रन का दिया लक्ष चलिए अब भरतें आब तक के 25 बरी खब्रोक्रियों और विस्तार से रक्ष्वा मंत्राले के यंत्री इंडिया लिम्टेट की तरफ से ITI और नौन-ITI के कुल 3883 पदों पर भरते निकाली गई है आविदन प्रक्रिया शुरू है और आविदन करने के इंतिम तारीक 21 नवेंबर थी निसे बरहा कर 30 नवेंबर कर दिया गया है इच्छो को मिद्वार इसके आधिकारिक वेबसाइट यंत्री इंडिया.co.in पर जाकर आविदन कर सकते हैं इस भरती के लिए मिद्वारों को किसी भी मानिता प्राप्त बोड या संस्थान से दस्वी पास होना जरूरी है और संबंधित ट्रेड में NCVT या SCVT सर्टिफिकेट प्राप्त किया हो भरती से संबंधित सर्टीक और अधिक जानकारी के लिए आप इसके आधिकारिक वेबसाइट और अधिसूचना को देख सकते हैं बिहार सरकार ने बिजली से जुरी परिशानी को देखते हुए लोगों की सुवधा के लिए सुवधा एप लॉंच किया है जहां बिल देखना भुगतान करना बिजली चोरी की सिकायत करना सोलर पैनल या नेट मीटिंग के लिए आविदन सरकार योजनाओं का लाब इस एप की मदद से बिजली दफ्तरों के चक्कर लगाने की भी जरूरत नहीं रहेगी और घर बैठे ही हम कई कामों को आसाने से कर सकेंगे आज से बिहार विधान मंडल का सीत कालीन सत्र शुरू हो रहा है जो 29 नवेंबर तक चलेगा विधान मंडल की जॉइंट सेसन सुबेश सारे 11 बजे से शुरू होगी और सत्र की शुरूआत राज़ेपाल के भी भासन से होगी और कई महत्वापूर्ण मुद्धों पर चर्चा की संभावना है इस सत्र के सफल संचालन के लिए प्रसास्तन ने 33 सुरक्षा व्यवस्ता की योजना बनाई है विधान सभाप परिसर में सुरक्षा को लेकर वाइट लाइन पट्टी के भीतर केवल मार्सल्स और विसेस अनुमती प्राप्त वेक्तियों को प्रवेश के अनुमती होगी प्रदसन कार्यों के लिए गर्दनी बाग में धर्ना अस्थल नरधारित के गए हैं जहां सुरक्षा के पुखता इंतजाम किये गए हैं सत्र के शुरू होने से पहले विधान सभाद ध्यक्ष की अध्यक्सता में सर्वदलिये बैठक भी हुई जिसमें सभी दलों ने सत्र के सांती पूर्ण संचालन में सहयो कास वासन दिया बिहार में एक्तिस लाख से अधिक महिला जीविका दिदी के रूप में लखपती बन चुकी है जिनकी सालाना अमदनी एक लाख रुपे या उससे अधिक है ये संख्या राश्ट्रे अस्तर पर सबसे जादा है किंद्र सरकार की लखपती दिदी योजना 2023 में शुरू की गई थी जिसका उद्देश सिक ग्रामीन महिलाओं को आर्थिक रूप से ससक्त बनाना है इस यूजना के तहत महिलाएं क्रिसी पसुपालन और छोटे वेबसायों से जुरी है राजे भर की इन लखपती दिदियों को उद्यमिता का प्रसेक्शन दिया जाएगा अगर आप सर्दियों में एक सांदार परिटर नस्तल की तलास में है तो बिहार का वालमी की टाइगर रिजर्व यानि वी टियार आपके लिए एक बहतरीन विकल्प हो सकता है ये रिजर्व नेपाल की सीमा के पास अस्तित है जहां घहने जंगल, पहार, जीले और ज़रने हैं साथ ही धार में का स्थल भी है वी टियार की सफारी के बाद परेटकों को नेपाल के वालमी की आसनम के दरसन करने का मौका मलता है जो पहारी नदियों और जंकलों के बीच अस्तित है त्रिवेनी घाट, गजिंदर मोक्ष धाम और सीस महल जैसे दरसनी आस्थल भी है जो सर्दियों में अपनी खुबसूर्ती से आपको मंत्र भुग्द कर देंगे ये अस्थान भारत और नेपाल की सांस्क्रितिक धरोहरों को भी प्रदरस्त करता है बिहार से 62 खिलारियों का चैन नेशनल फ्रेंच बॉक्सिंग चैंपियनसिप 24 के लिए किया गया है चैंपियनसिप 26 से 30 दिसंबर तक कॉलकाता के सियाल्दा में पील रॉय इंडोर इस्टेडिया में आयुजित होगी बिहार के दस दिलों से खिलारियों का चयन किया गया है जिन में मुसापरपुर, पटना, सीता मड़ी, दर्भंगा, सारन, बेगु, सराई और अन्या सामल है खाली सीटों पर ओपन ट्राइल के माध्यम से भी खिलारियों का चयन किया जाएगा चैनित खिलारियों को राज सवात संग के सचीव सिहान ई राहुल स्रीवास्तब ने चैन पत्र सौंपा है विभिन स्रेनियों के खिलारियों की सूची में सब जूनियर से लेकर सीनियर तक के खिलारी सामिल है जिन में उपासना अनंद तन्नुसरी आली हसन अधिते कुमार गौतमादी सामल है मदन सेथ उत्पाद एवं निवंधन विभाग की पहल पर SBI पटना मेराथन रिलोडेट का आयोजन किया जा रहा है जहां जीतने वाले को 50 लाख रुपे तक काय नाम दिया जाएगा इनमें भाग लेने के लिए आप www.biharmairathan.com पर जा सकते हैं ये मैराथन रन फॉर नसा मुक्त बिहार के तहट 1 दिसंबर को आयोजन हो रहा है 5 किलोमेटर वाले में 400 रुपे, 10 किलोमेटर वाले में 500 रुपे 21 किलोमेटर वाले में 800 रुपे और 42 किलोमेटर वाले में 300 रुपे प्री लांच टिकेट प्राइस नरधारे थे इससे संबंदित सर्टीक और अधिक जानकारी के लिए आप 7-7-6-2-8-2-2-6-2-4 पर कॉल कर सकते हैं हमारे द्वारा बताएगे वेबसाइट पर भी विजिट कर सके हैं बिहार क्रेसे विस्व विद्याले अब प्रदेश को स्मार्ट बनाने की दिसा में कदम बरहा रहा है और गुवा के मॉडल पर वेस्ट मैनेजमेंट सिस्टम विखसित कर रहा है इसका उद्देश से बिहार की सफाई विवस्था में सुधार करना है B.A.U. कच्रे से खाद बनाने की प्रक्रिया शुरू कर चुका है साथ ही अन्य प्रकार के कच्रे को सही तरीके से निप्टाने की योजना बनाई जा रही है खासकर क्रेसी अपसेस्ट जो वातावरन के लिए हानिकारक होते हैं उन्हें जलाने की बजाए उचद तरीके से निप्टाया जाएगा B.A.U. के कुलपती डॉक्टर डियार सिंग ने बताया की कच्रा प्रबंधन के लिए गुवा से नई तकनीक सीखी गई है जिससे बिहार में लागू किया जाएगा इसके लावे भागलपुर सहर के कच्रे को भी निप्टानी के लिए ठोस पहल की जा रही है ताकि पड़वरन को बचाया जा सके बिहार के पटन और दर्भंगा एरपोर्ट से अगले साल तक अंतर राष्टे उड़ाने शुरू हो जाएंगे पटन एरपोर्ट के विस्तारी करन और दर्भंगा एरपोर्ट पर नाइट लैंडिंग की सुवधा के बाद नेपाल और दुबई जैसे देशों के लिए विमान सेवाईं शुरू की जाएंगी तरभंगा एरपोर्ट के रनवे की लंबाई बढ़ा कर 12,000 फुट करने के लिए 91 अतरिक्त भूमी की आवशकता है इससे बिहार सरकार अगले 6 महीने में उपलब्ध कराएगी इससे उतर बिहार में वैपार, निवेसो और परिटन को बरहावा मिलेगा दरभंगा एरपोर्ट परतमार में बिहार की 14 जलों को हवाई संपर्क प्रदान करता है और यहां यात्रियों की संख्या लगातार बढ़ रही है आधार कार्ड में जानकारी अपडेट करवाने के लिए UIDI ने फीस्ट तैकी है जो आपके द्वारा किये के बदलाव के प्रकार पर नर्भर करता है अगर आधार कार्ड में बायोमेट्रिक जानकारी जैसे फिंगर प्रेंट और आईडेस अपडेट करना चाहते हैं तो इसके लिए 100 रुपे की फीस्ट लगेगी वहीं डेमोग्राफिक जानकारी जैसे नाम पता जन्मत थी और लिंग अपडेट करने के लिए 50 रुपे की फीस्ट नर्धारित की गई है आधार कार्ड में जानकारी अपडेट करना अब एक सामाने प्रक्रिया बन चुकी है क्योंकि ये दस्तावेज भारत में जरूरत के मताबक स्कूल से लेकर सरकारी योजनाओ तक उप्योग किये जाते हैं यूआईडियाई ने ये सिस्टम आसान बनाने के लिए पेस किया है अगर आप कम बजट में गारी खरीदने की एक्च्छा रख रहे हैं तो बिहार का गोपाल गंज एक बहतरीन मौका पेस कर रहा है यहां मद्द निसेद और उत्पाद विभाद द्वारा सराब के मामलों में जब्द की गई गार्यों की निलामी जल्द ही होने वाली है इस निलामी में बाइक, स्कूटी, कार, ट्रॉक, पिक अप, वैन और साइकल जैसे कई कुल 73 गारीों की निलामी की जाएगी निलामी 4 दिसम्बर से शुरू होगी और आविदन 2 दिसम्बर तक किया जा सकता है गारीों की शुरुवादी कीमत काफी कम रखी गई है प्रफा के कारियाले में नरधारित दर्का 20% डिमांड ड्राफ्ट जमा करना होगा बिहार के बकसर जिले के चरितरवन में हर साल नवेंबर में पंच कोसी मेला आयुजित होता है जिसमें 5 दिनों तक 5 कोस की यातरा की जाती है और विभन प्रकार की भोग अर्पित के जाते हैं इस मिले का संबंध भगवान स्री राम से चुरा है और इसे धार्मिक वसांस्कृतिक द्रिस्टी से महत्वपूर्ण माना जाता है रविवार को मेले के अंतिम दिन भगवान स्री राम को लिट्टी चोखा रपित किया गया इस दिन जारखंड हाई कोट के जज एन पाठक सहित कई लोग प्रसाद की रूप में लिट्टी चोखा का आनंद लेने पहुँचे थे ये परंपरा तिरेता युक से चली आ रही है जब भगवान स्री राम और महर से विश्वामित्र बकसर आये थे लिट्टी चोखा अब बिहार और यूपी के पुर्वांचल में एक पहचान बन चुका है बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे करपूरी ठाकूर की इनका जन्म 24 जनवरी वर्स 1921 को समस्तेपुर जिले में हुआ था ये एक स्वातंदरता सेनाने सिक्षक बिहार के दूसरे उप मुख्यमंत्री और दो बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं इन्हें इनकी लोग प्रियता के कारण जन नायक भी कहा जाता था भारत सरकार द्वाराही ने भारत के सर्वुच नागरिक सम्मान भारत रतन से भी सम्मानित किया जा चुका है 17 फरवरी वर्स 1988 को इन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया बिहार सिक्षव विभाग ने हाली में 1.14 लाख विसिस्ट सिक्षकों को न्यूकती पत्र प्रदान किया है और तीसरे चरण के सफल उमधवारों की जल्द बहाली का वादा किया है हारांकि तीसरे चरण में माध्यमिक और उच माध्यमिक सिक्षक भरती का परिणाम अभी चारी नहीं हुआ है इस बीच अतिति सिक्षकों को ने सरकार से अपनी बात सुनने की अपील की है अतिति सक्षक संगठन के अध्याक शुकुमार संजीव ने बताया कि 2018 में भरती किये गए अतिति सक्षकों के आयू सीमा 35 वर्स से अधिक हो जुकी है जिससे वे परिक्षा में बैठने के योगी नहीं है उनका कहना है कि अधि उन्हें चौथे चरण में सामल नहीं किया गया तो रिक्त पदों पर उनका समायोजन किया जाए इस साल साउथ एस्ट एसी और मिडल एस्ट के स्कैम सेंटर से 2 मिलियन से जादा अकाउंट्स फेस्वुक की पैडेंट कंपनी मेटा ने बंद के हैं ये अकाउंट्स अपराधी संगठनों से जुरे थे ये सबी लोगों को धोका दे कर उनके अकाउंट्स का इस्तिमाल गलत तरीके से कर रहे थे इसमें पिक बोच्रिंग स्कैम सामल है इस स्कैम स्कैमर्स लोगों से ऑनलाइन दोस्ती करते हैं और उन्हें क्रिप्टो करिंसी में निवेज करने के लिए मनाते हैं बाद में उनका पैसा गायब कर देते हैं मेटा इन धोकादरी कतिविधियों को रोकने के लिए कानून प्रवर्थन एजेंसियों और अन्हें कंपनियों के साथ मिलकर काम कर रहा है इसके तहत डिंडिरिस और्गनाइजेशन और इंडिविज्वल्स यानि दी ओवाई निती के तहत स्कैमर्स के अकाउंट्स पर कारवाई की जा रही है और उन्हें हटाया जा रहा है डांक प्रदर्शनी का पहला दिन पूरी तरह से महिलाओं के नाम होगा जहां महिला ससकती करण को बरहावा देने के उद्देश से महिलाई ही सभी कारेकरमों का संचालन करेंगी मंच संचालन से लेकर अतिथी, सतकार, बैंड, टीम की सदस्यता और अन्यकत विधियों में महिलाओं की भागेदारी होगी इस प्रदर्शनी का आयोजन 28 से 30 नवेंबर तक ज्यान भवन में हो रहा है जो लगभग 12 वर्सों बाद राज्यस्तर ये डांक प्रदर्शनी है पहले दिन पत्म भूसन सार्दा सिन्हा पर विसेश सावरन का विमोचन किया जाएगा साथ ही बिहार की ससक्त महिला नेतरत्व पर पर पेक्चर पोस्ट कार्ड भी जाली किया जाएगा इसके लावे बिहार की नौशकती पीठों को एक पोस्ट कार्ड पर ला कर महिला ससक्ती करन की दिसा में डाक विभाग एक और कदम उठा रहा है बिहार में इन दिनों लगातार नियुंतम तापमान में गिरावट देखने को मिल लही है पच्छुआ हवा के कारण ठंड में बरहोतरी हुई है बिहार में आज का मौसम सुस्क रहने की संभावना है प्रदेश में आज का नियुंतम तापमान अधिकतम जगों पर 14-16 डिगरी तक रहने की संभावना जटाई गई है पुलिस ने पटना के दीदार गंज टोल प्लाजा के पास सराब की बरी खेब बरामद की है पुलिस को सूचना मिली थी कि हरियाना से सराब का एक बरा खेब कंटेनर में छेपा कर लाया जा रहा है जब कंटेनर की जांच की गई तो उसमें 248 कार्टन में 2207 लीटर विदेशी सराब मिले पुलिस ने चाला को गिरफदार कर लिया है जो राजस्थान की बार मेर का निवासी है पूच्छ दाच में ड्राइवर ने बताया कि सराब का खेब पदमा हजारी बाग से लोड किया गया था और उसे दिदार गंज में किसी अन्य व्यक्ति को सौपना था पुलिस अब सराब के धंदे बाजों के नेटवर्क का पता लगाने की कोशुश कर रही है ग्रामीन स्पी में मामले की जाज के लिए मौके पर पहुंचे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने मन की बाद कारिकरम के 116 एपिसोर में गोपाल गंच की केंद्रिय लाइब्रेरी का उलेख किया और कहा कि ये लाइब्रेरी समाज में बरा बदलाव ला रही है यहां से चात्रों को प्रतियोगी परिक्षों के लिए किताबे मिल रही है जो उनके लिए मददकार साबत हो रही है प्रधान मंत्री ने चात्रों को किदावों से दोस्ति करने के लिए प्रिडित किया क्योंकि ये उनके जीवन में सकरात्मक मदलाव ला सकता है गुपाल गज़ के इस लाइब्रेरी में 12 गावों के छात्र भी आकर किताबे पढ़ते हैं गुपाल गंज के डियम प्रसांत कुमार ने से पुस्तकाले को और पहतर बनाने के लिए कई कदम उठाएं जिससे छात्रों को रोजान और बर बिहार उप्चनाव की नतीजों के बाद बीते दिन रवीवार को नेता प्रदिपक्ष जस्वी यादव अपने पिता लालो प्रसाद यादव के साथ महादेव के दर्सन के लिए उज्जयन रवाना हुए इस दोरां ति जस्वी यादव ने मीडिया से बात जीत में कहा कि एंडिये दोजार चौबस में जार खंट हारा है और दोजार पच्चस में बिहार बिहार जाएगा प्रधान मंतरी मोदी के एक है तो सेफ है बयान पर पलटवार करते वे उन्होंने कहा कि भाजपाही देश को बाटने और नफरत फैलाने का काम कर रही है जस्वी ने ये भी कहा कि बिहार में अंडिये की ये अंतम जीत है आगे वे जीतने वाले नहीं है मालूम हो कि उपचुनाव में महागरबंदन को एक भी सीट नहीं मिली सभी चार सीटे एंडिये के खाते में गई थे 2025 विधानसवा चुनाव के लिए जदियू ने एक नई रननीती तयार की है और सूपर सैबन टीम का गठन किया है जिसे चुनाव जितने की जिम्मेदारी मिली है ये टीम बिहार के सभी विधानसवा श्वेतरों का दौरा करेगी वर्तमान राजनेते के स्थिका आकलन करेगी और पार्टी की रननीती तयार करेगी टीम में जदियू के प्रमुख नेताओं को सामल किया गया है जिसमें जहां असोक चौधरी, विजया चौधरी, उमेशकुस वहाब, विजेंदरियादव, स्रवन कुमार और सांसद रामनात ठाकूर सामल है ये टीम बिहार के विविधन जलों में जाकर कारेकरताओं से समबाद करेगी और मुख्य मंत्री नितिश कुमार की योजनाओं और कार पार्टी के स्थिति को समझना और विपक्ष को हराने के लिए रनेती तयार करना है। सिरीज की तो तीसरे दिन का खेल खत्म हो चुका है। आस्ट्रेलिया ने अपनी दूसरी पारी में तीन विकेट कवां कर 12 रन बनाए है। तीम इंडिया ने इने 534 रन का लक्ष दिया है। कोर की अस्थापना हुई थी। आज के दिन वर्स 1909 में स्वतंत्र भारत की समविधान पर समविधानिक समीती के अध्यक्ष ने हस्ताक्षर किये थे और इसे ततकाल प्रिभाव से लागू कर दिया गया था। आज के दिन वर्स 1960 में टेलिफोन की स्टीरी विवस्था का भारत में पहले बार कानपूर और लखनों के बीच परियोग किया था। आज के दिन वर्स 2004 में पाक राश्टमती परविज मुसर्णफ के कस्मीर फॉर्मूले को पाक कस्मीर समीती ने खारेज किया था। इन दिनों बच्चों से लेकर बरों हर उम्रिके लोगों के बीच सेलफी लेने का ट्रेंड बढ़ता ही जा रहा है। लेकिन सेलफी लेने का ये सोक और ट्रेंड आपके लिए जानलेवा भी साबत हो सकते हैं। इस सेलफी लेने के चकर में दूसरों को खत्रे में डाल देना। ये सबी गलत है। ऐसी चीजे करने से बचें जिससे आप भी स्रक्षित रहें और आपकी वजह से दूसरों को भी खत्रा ना हो। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना के नाम पर एक फॉर्म बाटा जा रहा है जिसमें सबी बेटियों को दो लाख रुपए देने का दावा किया जा रहा है। लेकिन आपको बता दी कि ये फॉर्म फर्जी है, ऐसे किसी भी फॉर्म का वितरन अवैद है और इस योजना के तहट किसी भी तरह की प्रोच चाहन रासी नहीं दी जा रही है। तर दिया है, हमें कॉमेंट में लेकर जरूर बताएं, तो हमारा पहला सवाल है। प्रेशिया का सबसे बड़ा समुंद्री मंच सागर मंधन कहां शुरू हुआ है। उप्सन है गुवा, उप्सन भी नई दिल्ली, उप्सन सी है है हैदराबाद, उप्सन भी जैपूर, उप्सन भी जैपूर, इसका सहीं तरह नई दिल्ली। विहार में डाल मिया नगर किसके लिए प्रसद है। का जवाब जन के नाम है। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते हैं बिहारी न्यूज। और साथ ही अगर आप यूटूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करने और सब्सक्राइब अगर आप फिस देखने तो पेच को फॉलो करना ना भूले। धन्यवाद। झाल को बिहारी ना भूले। झाल को पाल को और सब्सक्राइब ना भूले।